बात करनी थी हाँ हाँ बताओ ना तुम्हारी तो शादी है इसलिए हम तो तुम्हारी सब खाईशें पूरी करेंगे वो मैं एक कहना चाहती थी के शादी करने की एक शर्ट है मेरी मैं बस उसी सूरत में शादी करूंगी अगर आप लोग मुझे शादी के बाद नौकरी करने देंगे मैं जबी इन दिमाग ठीक है तुमारा पोश में दो हो ये कैसी शर्त है मैंने बस कह दिया अगर आप लोग मुझे काम करने देंगे तब ही मैं शादी करूगी वर्ना वर्ना मेरी तरफ से इंकार समझो भाइस का दिमाग दूरूस करके रहता हूँ प्लीज अब बैठे रहे पहले खुद को तो ठीक कर लें भाई साब ठीक है तो कहके गई है मैं जबीन काम करना उसका शौक है सारी जिन्दगी उसने इस गर की चार दिवारी में गजार दी कभी कोई फर्माईश ने की उसने और अगर आज उसे मौका मिल रहा है अपनी बात मनवाने का तो वो क्यों गवाएं ये मौका तुम भोश में तो गो हुसनारा कहां तो तुम बच्चियों की हर बात पर इतरास करती थी इनके बाहर आने जाने पर अत्ता के तुमने तो इनका कॉले जाना भी बंद करवा दिया था और अब इतनी आजात ख्याल हो गई हो कि बढ़ों से बहस कर रही हो इस बात पर चुपो जाओ सनारा अंदर जाओ तुम तो रहने ही दो तुमने जो जल्म अपने साथ किया है न वही तुम अपनी बेटियों के साथ भी कर रही हो मुझे आज भी याद है कितना शौक था तुम्हें शेरोशाईरी का अपनी किताब पब्लिश करवाना चाहती थी तो लेकिन अबबा ने आपके शौक का आपके अंदर ही मार दिया सारी शेरोशाईरी की डाइरियां फाड़ के प्ठेग दी आपकी और उसके बाद जब शमीम बाइस साथ की शादी वी तो इनकी सख मिजाजी ने शेरोशाईरी करना तो लूर परना तक छड़वा दिया आपसे और अब आप चाहती हैं कि आपकी तरह आपकी बेटी की खौईशों के भी जनाजे निकल जाए पता है हमें कि आप लोग इस घर की और्टों के तहफुस के लिए उनको बाहर निकलने की अजाज़त नहीं देते लेकिन यकीन मानिये आज की और अपनी मजबूत है ना कि वो दुनिया की इस भीड़ में अपनी हिफाज़त कर सकती है मैं नहीं चाहती कि मेरी बेहन की तरह मेरी भतीजी के खौबों का भी जनाजा निकल जाए उसकी खुशी की खातर आप लोगो उसकी बात माननी पड़ेगी बस वाओ, माइंड ब्लोइंग्स पतानी कौन है जो हमारे खर की फिजाओं में बगावत फिला रहा है जिससे देखो, जिससे देखो, मनमानी कर रहा है तो कुछ गलत तो नहीं कहा उन्होंने हर किसी को हक होता है अपनी जिन्दकी अपनी मर्जी से जीने क्या अब बामियाब यही है यही है जो सब को लिबरल होने की पटिया पड़ा रही हमारे घर में यह और अजीम मिलकर अच्छा बास ना अब तुम लोग आपस में मत लड़ो और इस टॉपिक पर अब कोई बात नहीं करेगा चलो उटो, शादी की तैयारियां करो